हेलो फ्रेंड्स, आज की Video में Camera sound reels video बनाना सीखेंगे, वो भी आसान तरीके से। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको अपने फ़ोन में वी एन ऐप इंस्टॉल कर लेना है। अगर आपके पास आईफोन है तो आपको ऐप स्टोर पे मिल जाएगा, अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो आपको प्ले स्टोर पे वी एन ऐप मिल जाएगा। इंस्टॉल करने के बाद ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन होगा आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे प्लस बटन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है और ऊपर न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर देना है। अब आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। यहाँ पे फ़ोटो Video का ऑप्शन दिखेगा, फ़ोटो पे क्लिक करना है। उसके बाद अपनी फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी फ़ोटो से उस तरीके का Video बनाना चाहते हो। फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद से नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे यहाँ पे ओरिजिनल लिखा हुआ दिखेगा, इस पर क्लिक करना और 960 रेशियो पे क्लिक करके फ़ोटो पे क्लिक कर देना है। अब फ़ोटो के लास्ट में आएंगे तो एक ब्लैक फ़ोटो दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे और डिलीट कर देंगे। डिलीट करने के बाद से यहाँ पे इन दोनों फ़ोटो के बीच में देखेंगे तो एक प्लस बटन दिखेगा, फिर इन दोनों फ़ोटो के बीच में एक प्लस बटन दिखेगा, यानी सभी फ़ोटो के बीच में जहाँ से फ़ोटो हमारा दूसरा फ़ोटो आ रहा है वहाँ पे प्लस बटन दिखेगा, उस प्लस बटन पे आना है, ठीक है, दूसरे वाले प्लस बटन पे। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आपको स्टार्टिंग में दिखेगा प्लस, यहाँ पे देख सकते हैं Video का आइकन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। अब अपनी Video फ़ोटो का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक करना। अपनी गैलरी में एक वाइट सॉरी ब्लैक फ़ोटो रखना है, उस ब्लैक फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेना है अपनी गैलरी से। फ़ोटो को सेलेक्ट करने के बाद से नेक्स्ट कर देना है। ये दोनों फ़ोटो के बीच में ये ब्लैक फ़ोटो आ जाएगा, देख सकते हैं ये ब्लैक फ़ोटो यहाँ पे आ गया इस फ़ोटो के और इस फ़ोटो के बीच में। अब इस फ़ोटो के बीच में आ जाएगा तो अब आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है Video को, तभी आप कर पाएंगे, नहीं तो अच्छे से आप बना नहीं पाएंगे। सबसे पहले आपकी जो फ़ोटो ए वाला है ना, इन सभी फ़ोटो की साइज़ को कुछ इस तरीके से आपको पहले कर लेना है और इन सभी फ़ोटो की साइज़ को आपको यहाँ पे लगभग एक सेकेंड कर लेना है। एक सेकेंड अपनी फ़ोटो की साइज़ को एक सेकेंड कर लेना है। यहाँ पे नीचे टाइमिंग दिखेगा, जैसे ही जूम करेंगे तो यहाँ पे आपको सेकेंड दिखेगा, तो एक सेकेंड पे आना है और फोटो पे क्लिक करना है, कैंची पे क्लिक करके पीछे वाले पार्ट को डिलीट कर देना है। ऐसे करके फ्रेंड्स आपको देखिए इस भी फ़ोटो को आपको एक सेकेंड कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ से एक सेकेंड इसको भी कर लेता हूँ, यानी इसको हम दो सेकेंड पे लाएंगे तो ये कट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसे छोटा करके एक सेकेंड कर लेता हूँ, यहाँ से हमारा एक सेकेंड ये हो गया। अब इसको भी हम कट कर लेंगे, तो मैं फटाक से इन सभी को कट कर लेता हूँ एक एक सेकेंड करके। सो मैंने सभी फ़ोटो की साइज़ को एक सेकेंड कर लिया, आपको भी एक सेकेंड कर लेना है।
एक सेकेंड करने के बाद से अब इस ब्लैक फ़ोटो पे क्लिक करना है और डुप्लीकेट पे क्लिक कर लेना है और इस पे उंगली प्रेस करके रखेंगे तो कुछ इस तरीके से ये मूव होने लगेगा। देखिए इस फोटो के बीच में लाकर इसे हम छोड़ देंगे, जो दूसरी वाली फ़ोटो है उसके बीच में लाकर छोड़ देंगे। फिर इस पर क्लिक करेंगे और डुप्लीकेट पे क्लिक करेंगे और फिर डुप्लीकेट वाले पे उंगली प्रेस करके रखेंगे और तीसरी वाले फ़ोटो के बीच में लाकर ब्लैक फ़ोटो को छोड़ देंगे। फिर से डुप्लीकेट पे क्लिक करेंगे और इसको ऐसे मूव करके सभी फ़ोटो के बीच में एक एक ब्लैक फ़ोटो हम डाल देंगे ऐसे, ठीक है। यहाँ पे मैं क्लिक किया और इसको इस फोटो के बीच में कर दिया, फिर यहाँ पे क्लिक किया, डुप्लीकेट पे क्लिक करेंगे, इस पे उंगली प्रेस करके रखेंगे और इस फोटो के बीच में रख देंगे। फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे ब्लैक फोटो पे, डुप्लीकेट, उंगली प्रेस करके रखेंगे, मूव करेंगे कुछ इस तरीके से और फिर एक और हमको मूव करना पड़ेगा यहाँ पे, बस हमारा हो गया। देख सकते हैं हमारा सभी फ़ोटो के बीच में अब कुछ इस तरीके से हमारा फ़ोटो प्ले होगा। एक फ़ोटो दिखेगा फिर ब्लैक फ़ोटो आ जाएगा कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे करेंगे क्या, अब यहाँ पे हमको साउंड लगाने की बारी आ गई। अब साउंड कहाँ से कैसे यूज करें, देखो फ्रेंड जो भी मैं यूज करने वाला हूँ उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप जाके इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले यूज कैसे करना है, किस तरीके से ऐड करना है इस पर, वो सीख लीजिए, ठीक है। सो यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको लिखा हुआ दिखेगा टैप टू ऐड Music, ऊपर की तरफ इस पर क्लिक करना है और Music पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आपकी माई Music का फोल्डर दिखेगा, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। अब जो भी आपकी गैलरी में फोल्डर बनी हुई होगी यहाँ पे दिखेगा। अब अपनी गैलरी से जहाँ पे भी रखे हैं Music sound उसको सेलेक्ट करना है। जैसे कि हम अपनी गैलरी में जो भी मैं साउंड यूज करना है अपने गैलरी में रखा हूँ डाउनलोड करके, तो अपनी गैलरी से सेलेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ पे सबसे पहले माई लाइब्रेरी में एक Music रखा हूँ, उसको सेलेक्ट करूँगा, प्ले करके सुन लेता हूँ।
इंसान बहुत कुछ।
ये वाला काफ़ी प्यारा है, देख सकते हैं। इसको मैं यहाँ से सेलेक्ट और यूज पे क्लिक करेंगे और ये आ जाएगा, ओके कर देंगे, ये Music लग जाएगा। देख सकते हैं कुछ इस तरीके का प्ले होगा, लेकिन ऐसे मज़ा नहीं आएगा। ये हमारा फ़ोटो में लग चुका है, देख सकते हैं पूरा लास्ट तक लग चुका है। अब यहाँ पे जो ब्लैक फ़ोटो है ना, ब्लैक फ़ोटो पे हम लाएंगे Camera sound, जिससे हमारा Video बनेगा अमेजिंग। अब ये नॉर्मल चल रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है। सो यहाँ पे एक चीज़ अप्लाई करेंगे। देखिए ये हमारा जो फोटो है ना, फोटो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एफएक्स लिखा हुआ दिखेगा, एफएक्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ इस तरीके का देख सकते हैं, बहुत सारा आपको यहाँ पे इफेक्ट दिखेगा, देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको आना है लास्ट में और यहाँ पे ये वाला जो आपको इफेक्ट दिख रहा है ना, जूम आउट जीरो टू, इस पर क्लिक करना और इसको अप्लाई कर देना। यहाँ पे लिखा हुआ दिखेगा आपको अप्लाई टू ऑल, इस पर क्लिक कर देना, ये सभी पे अप्लाई हो जाएगा, ठीक है, कुछ इस तरीके से।
सभी पे अप्लाई हो जाएगा। अभी यहाँ पे देखिए ये जो आपका ब्लैक फोटो है ना, ब्लैक फोटो से आपको इस इफेक्ट को हटा देना है। अब इसके बाद से यहाँ पे हम लाएंगे Camera sound. Camera sound कहाँ से यूज करना है, कैसे यूज करना है, चलिए वो हम आपको बताते हैं। सभी से हट गया। अब अपनी ब्लैक फ़ोटो के ये जो प्लस बटन दिख रहा है ना, जैसे ही ब्लैक फ़ोटो स्टार्ट हो रहा है और प्लस बटन पे आ रहा है, मतलब आपको प्लस बीट, ये जो प्लस बटन दिख रहा है ना, इसी के सेंटर में आपको इस लाइन पे लाना है। ये जो वाइट लाइन दिख रहा है इस पे लाना है, ला कर छोड़ देना है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे आपको फिर से Music वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करके यहाँ पे Music पे जाना है, आ, अपनी गैलरी में उस साउंड को रखना है, कैमरे वाले साउंड को, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए है। और मैं यहाँ पे माई Music नाम का फोल्डर बना रखा हूँ, इसमें रखे हैं, तो इसको यहाँ से यूज कर लेता हूँ। यूज पे क्लिक करेंगे और ये साउंड आ जाएगी। यहाँ पे देखिए हमारा साउंड जैसे ही आएगा ना, तो यहाँ पे ये जो ग्राफ दिख रहा है, जहाँ से ग्राफ ऊपर की तरफ जाते हुए नजर आए, वहाँ पे लाकर इसे हम ओके कर देंगे। ओके करने के बाद से ये साउंड हमारा एकदम से एक्यूरेट यहाँ पे फिट हो जाएगा। मैं सुना देता हूँ आपको, देख सकते हैं। और थोड़ा सा आपको क्रॉप कर लेना आगे से, जहाँ से साउंड स्टार्ट हो रहा है बजना, ठीक है। सो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया और फिर से सुन लेते हैं। काफ़ी अच्छा लग रहा है, एक बार और सुन लेते हैं। अब अच्छा लग रहा है। सो यहाँ पे इस फोटो की साइज को और हम छोटा कर लेंगे ताकि अच्छा लगे। देखिए इस फोटो पे क्लिक करेंगे और छोटा कर लेंगे थोड़ा सा, और इसको और छोटा कर लेंगे ब्लैक फ़ोटो को। नहीं तो क्या होगा फ्रेंड्स कि मज़ा नहीं आ रहा है, वो लॉन्ग मतलब एक जो साउंड प्ले हो रहा है ना, साउंड के साथ मैच नहीं हो रहा है। तो इसको मैच कराने के लिए इसको और छोटा कर लेंगे, जिससे हमारा साउंड जो है ना, जैसे ही साउंड मतलब चलेगा ना तो ऐसा लगेगा सच में कैमरे से फ़ोटो क्लिक किया जा रहा है, ठीक है। ऐसा होना चाहिए, एक फील होनी चाहिए। तो फील इसमें डालना पड़ेगा, नहीं फील डालेंगे भाई तो ऐसा नॉर्मल बना देंगे तो वो तो कोई भी बना सकता है। सो अब प्ले करके देखते हैं, अब मज़ा आ रहा है। अब यहाँ पे जो साउंड आया है ना, साउंड पे देखिए हम क्लिक करेंगे और इसका डुप्लीकेट बनाएंगे और यहाँ पे दो हमारा वो Camera sound आ जाएगा। एक पे उंगली प्रेस करके रखेंगे कुछ इस तरीके से और इसको मूव कराकर यहाँ पे लाएंगे, जो दूसरी हमारी ब्लैक फोटो लगी हुई है वहाँ पे लाएंगे। सबसे पहले इसमें से जो पीछे वाला पार्ट है ना, इसको हम थोड़ा सा कट कर लेंगे और, और यहाँ पे इसको लाएंगे। देखिए ये नीचे लाएंगे जैसे ही तो हमारा वहाँ पे रुक जाएगा ब्लैक फ़ोटो जहाँ से ये दूसरी वाला स्टार्ट हो रहा है। और इसको भी हम थोड़ा सा छोटा कर लेंगे, ठीक है। इतना करने के बाद से फिर से इस वाले पे क्लिक करना है, इसका डुप्लीकेट बनाना है। फिर अगली जो ब्लैक फ़ोटो है वहाँ पे ले जाकर इस साउंड को ऐड कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ, यहाँ पे ऐड हो गया। अब इस पर फिर से क्लिक करेंगे, डुप्लीकेट बनाएंगे, फिर से इस पर उंगली प्रेस करके रखेंगे और तीसरे वाले यानी अगले ब्लैक फ़ोटो पे ऐड कर देंगे। फिर से इस पर क्लिक करेंगे, डुप्लीकेट बनाएंगे, फिर जो अगला ब्लैक फ़ोटो है इस पर हम सेलेक्ट कर देंगे।
इस तरीके से आपको सभी पे सेलेक्ट करना है, जहाँ पे भी ब्लैक फ़ोटो आप बना के रख लगा के रखें वहाँ पे इसको ऐड करना है, तभी आपका Video जो है काफ़ी औसम सा बनेगा। जैसे कि मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ और इसको मूव करा के सभी ब्लैक फ़ोटो पे ऐड कर रहा हूँ। यहाँ पे ये भी ऐड हो गया, एक और बस ऐड करने की ज़रूरत है, हमारा फाइनली लगभग हो गया, यहाँ पे हो गया। चलिए यहाँ पे मैं एक बार सुना देता हूँ आपको। हाँ, यहाँ पे चलिए मैं प्ले करता हूँ यहाँ पे। सो देख सकते हैं कितना अमेजिंग सा बन के रेडी हो चुका है camera sound reels video. So अब आपको करना क्या है, यहाँ पे जैसे ही आपका बन जाए Reels Video, सो आपको यहाँ पे शेयर कर देना है। देखिए यहाँ पे फ़ोटो पे क्लिक करना है और यहाँ पे शेयर का ऑप्शन मिलेगा, शेयर पे क्लिक करना है और टेन एटी पी सिक्सटी और इसको इतने के लगभग कर लेना है, यानी ट्वेंटी सिक्स के लगभग, और इसको यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना। ये आपकी गैलरी में सेव्ड हो जाएगा और फिर इसे आप Instagram reels पे अपलोड कर दीजिएगा। सो दोस्तों Video पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना, प्यारा सा कमेंट करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लेना। फिर मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।